वीडियो में बात करने बाल है इफको की आई हुई नई वैकेंसी के बारे में जहां फिर फानेजर के कैंड़ेट और फ्रेशर्स कैंड़ेट जो है एलिजबल है काफ़ अच्छी वैकेंसी है तो आज हम इसके रिगार्डिंग बात करेंगे और इसके साथ-साथ जितने भी इ कर दिये गा तो यहां पर जो क्वालिफिकेशन रखा गया उसके रिगार्ड के मैं बात करता हूं दोस्तों यहां पर जो क्वालिफिकेशन है बीसी नाग्रीकल्चर के लिए फ़ान कर सकते हैं अगर आप फानल ये में है यहां फिर आपका फानल समस्टर है और आपका जो कर सकते हैं कि इसके साथ दोस्तों यहां पर मैं बात करूं जिनरस ओवसी के लिए यहां पर 60 परसेंटेज है रिक्वार्मेंट है आपका बेसी अग्रिकल्चर में अगर आपका सीजी पीये है दोस्तों तो आप जो है सीजी पीये को Canva करें ये परसेंटेज मेंगे हैं और यहां पर जो परसेंटेज में यह को घालेंगे यहां पर 20, 21, 22, 23 हर एक केरेंट जो अपलाई कर सकता है अब यहां पर जो maximum is limit है दोस्तो 30 साल रखी गई है बागे जो relaxes है वो आपको यहां पर दिया जाएगा आपके category खिसाब से जो मिलती है अब दोस्तो इस job की जो job location है all over India में होने वाली है और यहां पर ध्यान रखिएगा आपको जो है हर एक जिस मली अब जिस state के लिए apply कर रहे है उस state का regional language जाना जरूरी है तो देखे यहां पर initially होगा क्या सबसे पहले तो आपको जो है initially training रखा जाएगा training के दोरान दोस्तो आपको एक साल का training होगा training दोरान आपको 33,000 पर मंद दिया जाएगा training complete होने एक बाद दोस्तो यहां पर जैसे लिखा गया है कि आपको जो है यहां पर regular कर दिया जाएगा और जो आपका regular pay है दोस्तो वो जो है 37,000 लेके 70,000 तक रहेगा इसके सास्त जो आपके allowance of benefit होते है वो सारी चीज़े जो यहां पर मिलेगी आप दोस्तो यहां पर देखें service bond भी है service bond दोस्तो जब आप job छोड़ते है तब के लिए applicable होता है जहां पर दोस्तो जब आप छोड़ेंगे जैसे एक साल के अंदर अगर आप तीन साल के अंदर छोड़ देते हैं तो आपको जो है अगर जेनर्स OPC है तो 80,000 अगर आप SCST है तो आपको जो है 20,000 देना पड़ेगा अगर 3 साथ बाद चोटे तो आपको कोई भी यह bond जो है applicable नहीं रहेगा तो यह इस यह bond है आप अपने recording यहाँ पे रहने वाला है अब यहाँ पे दोस्तों जो selection procedure है उसकी regarding में बात करता हूँ तो देखिए यहाँ पे जो selection procedure है उसमें जो है computer based examination होगा जो online होगा और यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूँ जो इसका pre का online test exam होगा वो जो है आपको यहाँ पे अगर आप pre examination जो candidate जो short list होगे performance based of online test वो जो है final online test के बुलाए जाएंगे तो final online test कहाँ पे होगा यह दिया गया है examination center दिया गया है एहमदाबाद, बैंगलरू, डैली, कोलकाता, चेनना, लखनाव, मनाकपूर, गोहाटी, पतना, रायपूर, सुरत, वरानसी, चंडिगा, देरादुन, पूने, हैदराबाद, जबलपूर, भोपाल, सिम्ला, जम्मू, जोदपूर, कोचिन, बीजयवाडा यह सब जो है, दोस्तो, इसका examination center है, अब दोस्तो, यहाँ पे जो है, आप जब form fill up करेंगे, तो आपको दो option मिलेंगे, examination center चूज़ करने के लिए, आप अपने according वहाँ पे चूज़ कर सकते हैं यह हो गया दोस्तो, यहाँ पे selection procedure, जो final selection procedure, दोस्तो, आपको online test और इसके बाद जो है, आपको personal interview बुला जाएगा, उसके business पे यहाँ पे लिया जाएगा अब दोस्तो, form को कैसे apply करना है, तो form को apply करने के लिए, कोई भी application fee नहीं लिया जा रहा है, और यहाँ पे आप form को apply कर सकते हैं, 7 October 23 तक, जी हाँ दोस्तो, 7 October 23 तक जो है, इसकी last date है, इससे पहले जो आप apply कर लिजे, कहां से apply करना है, यह देखिए, यह जो है, इस link पे मैं आपको दे दूँगा, यह link पे आप direct जाके form को fill up कर सकते हैं, तो दोस्तो, जैसे आप link को click करेंगे, आपके सामने कुछ इस प्रगा का platform खुल के आएगा, अब यहाँ पे दोस्तो, जो मैंने information आपको बताई है, सारी information जो है, यहाँ पे दी गई है, आप देख सकते हो, इस प्रड़ा डालके, यहाँ पे form को sign up करेंगे सबसे पहले, अब दोस्तो, देखिए, जैसे ही आप यहाँ पे sign up करते हैं, तो इस प्रकार जो है, आपका OTP आपके verify कर देंगे, तो आपका verify हो जाएगा, यहाँ पे जो है, चार step में जो है, आपको form profile करना है, पहला step देख त status, इसका मतलब यह होता है, आप married है, कि single है, आप अपने according यहाँ पे जो भी है, select कर सकते है, date of birth, इसके बाद दोस्तो, अगर आप employee है, इसको के आपका son, daughter कोई भी है, तो आप यहाँ जवाब दे सकते हो, आप यहाँ पे देखिए, सबसे पहले job location, आपको state यहाँ पे select करन इसके सारा information जो है, fill up करेंगे, इसका जो है, आप second step पे लिए जाएंगे, second step में आप जो है, फॉर्म को यहाँ पे fill up करेंगे, इसके आप जो है, third step में, जहाँ पे आपको photo signature सारा information मागा जाएगा, इसरी पकार आप full step में जो है, form को fill up कर लेंगे, तो इस प्रकार दोस्तो आप form को fill up कर सकते हैं, वीडियो पसंद आया है, जरूर लाइक कीजिगा, share कीजिगा, तो 7 October 2013 से पहले जो है, जरूर फॉर्म को fill up कीजिए, अगर आप यहाँ पे eligible है, वीडियो कैसा लगा, कमेंट करके जरूर बताए, दोस्तों हमारे चनल में बहुत सारी फ्रेशस वेके आप एक बार वीडियो को देख लीजिए, ताकि आपके जो लास्ट डेट है, उससे पहले आप form को fill up कर सके, आपने केर को नया मुकाम दे सके, तो वो सारा वीडियो भी देखना ना भूले, वीडियो कैसा लगा, कमेंट करके जरूर बताएगा, धन्यवाद,